आज हम बात करेंगे बाबा राम देओ की यह बाबा राम देओ अन्ना आंदोलन की समय से बड़ी चर्चाव में आए और अन्ना आंदोलन की समय इन्होंने बहुत बड़े-बड़े वादे करके और भाजपा के बहुत निकट पहुंच गये थे तो इनकी दो छबी थी, कि इनके एक तो गेरवा वस्तर थे, दूसरा बाबा बड़े निर्वीक होके बोलते थे तो अन्ना अंदोलन के दोरान, जब इन्होंने कहा था कि हम सार्फ उपेलीटर पेट्रोल मिलेगा, ऐसा होगा, काला धन वापिस आ जाएगा तो बाबा की टियारपी इतनी बढ़ी, कि 2014 के लोग सभाचुनाओं में, इसका फायदा भारती जन्ता पार्टी को मिला और वो भारती जन्ता पार्टी के ऐसे नौर अतनों में सामिल हो गए थे, कि उन्हें उसके बाग, फिर उन्होंने सब को इरनोर करना शुरू कर दिया था और बाबा जो चाहते थे, जिस राज्य में जाके जो काम करना चाहते थे, जो भी वो अपना विस्तार करना चाहते थे, सरकार हमेशा पलक परौंडे विछा के बाबा के लिए बैठी रहती थी धीरे धीरे बाबा का एंकार इतना बढ़ गया कि उन्हें ये लगने लगा कि ये केंद्र की सरकार, नरेद मोती की सरकार भी हमाई कारण चल लई है और उन्होंने उसी एंकार में सुप्रीम कोर्ट जैसी संस्ता को भी सीधे सीधे चुनोती देने का काम शुरू कर दिया था उन्हें लग रहा था कि वो कानून से बड़े हैं, वो खुद अपने आप में सरकार हैं और इसका प्रतिफल आज सुप्रीम कोर्ट में देखने को मिला जब कोविड आया, तो कोविड को उन्होंने आपदा को कैसे अउसर में बदला ये बात बाबा रामदयों के वो जो उन्होंने एक आरवेदिक दवाई बनाई थी और उसको कहा था कि ये दवाई लेने से, कोरोने और कोविड ठीक हो जाता है, और उन्होंने अंग्रेजी दवाईयों की ना केवल बुराई की थी, बल्कि एलोपेशी चिकिस्चा के उपर भी लगातार सवाल उठाते हुए और तरे-तरे की बातें की थी यह मामला सुप्रीम कोर्ट में कई वर्सों से चल ला है इन्होंने अपने कुछ ऐसे विग्यापन दिये जिनमें जूटे दावे किये गए थे कि यह दवाई इस काम के लिए आती है और यह दवाई का उपयोग करने से आप पूरी तरेके से ठीक हो जाएंगे तो कोरोना से लेके बागी और भी आपने बीमारियों का लेकिन उनकी दवाईयां लेने के बाद भी लोग ठीक नहीं हो रहे थे उनका कोई प्रमानिक स्वरूप नहीं था लेकिन बाबा को चुकि कोई डर नहीं था भै नहीं था सुप्रीम कोट ने जो उनने नोटे जारी किये बाबा इतने एहंकारी हो गए थे कि उसका जवाब देना भी उने लग रहा था कि यह उनकी मान प्रतिष्था को ठेच महुंचाने वाली बात है कि सुप्रीम कोट ने नोटे जारी कर दिया अब जब नोटी जारी हुआ और उन्हें जवाब नहीं दिये लगातार जूटे दावे वाले विग्यापन चलते रहे यहाँ पर भी उन्होंने सुप्रीम कोट के आदेश की अम्माना की और बाबा ना तो जवाब दे रहे थे और ना सुप्रीम कोट पहुँच रहे थे पिछले तीन सालों में लगता है कि न्याय पालका का सब्र का बांध भी तूट गया निश्यत उप्षे बाबा राम द्यों एक योग गुरू के रूप में उन्होंने जो एक शुरूआत की थी और लाखों करोणों लोगों को उसका फाइदा भी मिला कि योग के माध्यम से भी अपने सरीर को स्वस्थ रखा जा सकता है लेकिन उन्होंने अपने जो गेर्वा वस्थ हैं उसका जिस तरह से व्यापार में उप्योप करना शुरू कि किया और व्यापार में भी जोटे दावे करके और एक ऐसा अवा मंडल बनाया उसमें सरकार के लोग भी सामिल हो गए बड़े बड़े लोग भी सामिल हो गए और उन्होंने खुद भी अपने आपको मतलब अपने भगवा सरुप का जो दुर्पयोग किया और कैसे पहनावा होना चाहिए कैसे सोदेशी की बात करते थे कैसे काले धन की बात करते थे कैसे सथे पैट्रोल डीजल की बात करते थे वो सब बाबा भूल गए बाबा दावा करते हैं एक अपनी टियारपी बनाते हैं और उसके बाद फिर लोगों को मूर्ख बनाके पैसा कमाके आगे निकल जाते हैं आज सुप्रीम कोट ने बाबा राम दियो और उनके जो बाल किसंजी हैं उनको उनकी अवकाद दिखाती है उन्होंने कहा कानून की ताकत कैसी होती है यह आप जाने हैं अम्माना का केस था इन्होंने हाँ जूर कर सुप्रीम कोट के सामने छमा मांगिए लेकिन सुप्रीम कोट ने छमा देने से इंकार कर दिया उन्होंने कहा एक हपते के पहले एक हपते के अंदर सबत पत्र देकर पहले तो जो पुरानी बाते हैं नोटिस के जवाब हैं ये सब आप इन चीज़ों कुछ कीजिए अब मानना का मामलत चलता रहेगा इस पर हम विचार करेंगे कि हमें क्या करना है लेकिन जो बिना सत्त या सत्तों के साथ जुमाफी नामा पेश किया गया था उसे सुप्रीम कोट ने पूरी तरीके से खारिज करते हुए या कह दिया है कि नहीं बाबा अब मानना तो यह जो प्रक्रण है यह चलेगा अब आप सुप्रीम कोट ने जो आपको निर्देश जारी किये हैं पहले उनका पालन करिए कानूनों का पालन करिए तब हम इस पर सूचेंगे कि हमें आगे इस पर क्या करना है आज सुप्रिम कोट ने केंद सरकार को भी बड़ी लतार लगाई आज केंद सरकार का रुख बाबा के प्रतिक ऐसा था ये इसपस्ट हो गया कोरो निल दवा और दूसरे मामलों में जहां इनकी दवाएं अमानक पाई गए और केंद सरकार ने कारवाई करने की स्थान पर केवल चेतावनी देके इन्हें छोड़ दिया था इस बात पर सुप्रिम कोट ने तीखी प्रतिकरिया वेक्त किये है और पहली बार बाबा राम देव को साइद लगा है कि नहीं वो कानून के राज में रह रहे हैं और उन्हें भी सुप्रिम कोट के आदेशों का पालन करना होगा उनके लिए भी एक सीमा रेखा तै है वो जब-जब सीमा रेखा क्रास करेंगे तो इसके दुस्परणाम उन्हें भी एक जैसे आम नागरिक को भोगने पढ़ते हैं वैसे बाबा राम्तियों और बाल किस्न को भी भोगने पढ़ सकते हैं तो आज न्याय पालका ने जो नेना किया है उससे न्याय पालका की ताकत का एसास अब आम नागरिकों को तो हो रहा है लेकिन जो बड़े-बड़े नेता थे जो अपने आगे कोट को कुछ समझते नहीं थे अब निच्चित रूप से आज जो सुप्रीम कोट का रुप था उसके बाद कानून की साख बढ़ेगी कानून को लोग मानेंगे और जजों के बारे में जो अभी जैसे हो रहा था कि एक निच्चुनावी बाण के संबन में आया वो सरकार को लगा कि ये निच्चार के खिलाफ है तो किस तरह किस से मुख न्याधीस महोदे की को ट्रोल करके और बदनाम किया गया ट्रोल करके उनको डिमाड़ाइज करने की कोशिस की गई अच्ची बात है कि हमारे अच्चा भारत की याय आयपाल का सोशल मीडिया में क्या चल रहा है उसको लेकर कोई पितकरिया झाल लेकिन इसकी पितकरिया अब आम-जनों के बीच में होने लगी है कि या तो सुप्रिम कोर्ट के निर्नाई को आप कानून में नहीं होते हूं और अभी जो चुनाव को लेकर जो सुप्रीम कोड का आदिर दिया था और जिस तरीके से सुप्रीम कोड के जजों को ट्रोल किया गया है तो भारती जंदा पार्टी के जो एक ट्रोल आर्मी है उसमें सरकार का तो कुछ लेना देना होता नहीं है लेकिन ज लुग कानून का पालन करें न्याय के प्रति आस्था रखें और न्याय़ पालका के प्रति आस्था रखें यह कहीं न कहीं से संदेश हो गया है बाबा राम्तियों जो अभी तक हावा में ओड़ा रहे थे, मोजवानी उन्हें काला धन लाके और इतने हजार करोड ये करोड वो करोड पैटरोल इतने का मिल जाए गए जो जिन मामनों से उनका कोई लेना देना भी नहीं था, लेकिन वो जो साधू का भेश था, वो जो उनका साधू के वेश में रहते हैं, योग सिखाते हैं, लोग उन्हें योग गुरू मानते हैं, उनके प्रति जो आस्था प्रदर्शित करते थे, उसका दुर्पयों को इस रूप में करेंगे, कि अब तो लोग ये भी कहने लगें, कि जैसे रावण ने सीता का अपहन करते समय साधू का वेश रखा था, और साधू के प्रति जो आस्था थी सीता मैया की, उस आस्था को का दुर्पयों करते हुए, और सीता जी का अपहन करके उस लंका ले गए थे, ठीक यही काम कर रहे हैं कि कहीं से कुछ भी उत्पात बनवाते हैं, अपना सील ठपा लगाते हैं, खुद प्रिचार भी करने लगे हैं, अब तो उन्हें माडल की भी जरूवत नहीं है, वो खुद माडल बनके प्रिचार कर रहे हैं, उनके कई विख्यापन ऐसे हैं, जिन में बाबा ख को प्रस्तुत करके भक्तों की आस्थाओं के साथ, जो एक सादू वेश के साथ भारत में एक भावात्मग लगाओं, क्यों उनका विश्वास करते हैं लोग कि ये सादू की वेश भूसा में हैं, और इनके कौन सादू वाले होंगे, लेकिन वो भी एक व्यापारी ही निकल और व्यापारियों की तरह वो जूटे, सचे, कुछ भी वादे करके केवल अपने प्रोड़ेट को बेचना है और पैसे कमाना है, आज हजारों करों रुपे की अचर्श बावा ने पिछले आर्दर सालों में बना ली हैं, बावा जिस तेंजी के साथ आर्थिक रूप से ब भी हुआ था कि शिव भगवान की पूजा मेरे कारण होती क्योंकि मैं शिव भगवान को पूछता हूँ, ऐसी ही बातों-बातों में बावा रामदेव भी अपनी सक्तियों को इस तरीके से प्रदर्शित करते थे कि पूरी भात्पा की सरकार और बात्पा जो चुनाव जी यह बाबा को एंकार कहीं न कहीं हो गया था या भ्रम हो गया था मति भ्रम जो आज सुप्रीम कोट ने तोड़ दिया है और बाबा हाँ जोड़के और बालकिशन जी खड़े रहे माफी मांगते रहे लेकिन सुप्रीम कोट ने उन्हें माफी नहीं दी और यह कहा कि अबमा करें फिर हम देखेंगे कि हमें कौन सा लेना है माफी देनी है नहीं देनी है किन सर्थों पर देनी है इस पर बाबा के उपर अपकानुन की तलवाद अच्छी तरीके से लटक गए है घंडवाद